हेलो दोस्तों, नमस्कार, आपसे स्वागत है आपके अपने YouTube channel Access Academy पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ECCE educator भर्ती आवेदन फॉर्म और भर्ती रद्द कराने को लेकर के मंत्री का सीएम को पत्र से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण अपडेट के साथ साथ यूपी anganwadi भर्ती 2024 की लिस्ट और डीवी प्रक्रिया से जुड़ी हुई बड़ी अपडेट के बारे में। तो आप सभी से निवेदन है कि वीडियो को बिना स्किप किए हुए अंत तक देखें, जिससे वीडियो में शेयर की गई सारी जानकारी को आप आसानी से समझ सकें। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। जितने भाई बहन चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं आगे की सही सटीक और लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं आज का यह वीडियो। साथियों जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, उत्तर प्रदेश में दस हजार छह सौ चौरासी पदों पर ECCE educator और पांच हजार तिरासी पदों पर स्पेशल प्रोफेशनल एजुकेटरों की नियुक्ति की जानी है और इसके लिए ऑफिशियल विज्ञप्ति बेसिक शिक्षा विभाग उत्तर प्रदेश की तरफ से जारी की जा चुकी है। और अभी तक ECCE educator भर्ती और स्पेशल प्रोफेशनल एजुकेटर भर्ती किसी भी जिले में शुरू नहीं हुई है। भर्ती शुरू होने से तात्पर्य दोस्तों आवेदन की प्रक्रिया से है, क्योंकि आवेदन की प्रक्रिया अभी किसी भी जिले में शुरू नहीं हुई है। लेकिन जब से इन पदों पर भर्ती के लिए ऑफिशियल विज्ञप्ति जारी हुई, तब से anganwadi कार्यकर्त्रियों एवं सहायिकाओं के द्वारा लगातार इस भर्ती का विरोध किया जा रहा है और इस भर्ती को रद्द करने की मांग को प्रमुखता से उठाया जा रहा है। उनका कहना है कि जब हम प्री प्राइमरी शिक्षकों के रूप में कम सैलरी में कार्य कर रहे हैं तो अतिरिक्त ECCE एजुकेटरों की नियुक्ति अधिक सैलरी पर किए जाने की क्या औचित्य है। और इसी को लेकर के आप सभी लोगों ने देखा था कि पिछले दिनों anganwadi कार्यकर्त्रियों एवं सहायिकाओं की तरफ से जिला स्तर पर धरना प्रदर्शन और आंदोलन करने के बाद सीएम को संबोधित ज्ञापन जो है डीएम को सौंपे गए थे सभी जिलों में, और उसके बाद लखनऊ में एक बड़े स्तर पर धरना प्रदर्शन और आंदोलन का आयोजन किया गया था, जिसमें आप सभी लोगों ने देखा था निदेशालय की तरफ से इनके जो है डेलीगेशन समूह से मुलाकात कर मामले को सॉर्ट आउट करने का प्रयास किया गया था। और एक बार फिर से जो है ECCE educator भर्ती रद्द कराने को लेकर के बड़े स्तर पर प्रयास किए जा रहे हैं anganwadi कार्यकर्त्रियों एवं सहायिकाओं की तरफ से। और आप सभी को बता दें, anganwadi कर्मचारी एवं सहायिका एसोसिएशन उत्तर प्रदेश की अध्यक्ष यास्मीन खातून की तरफ से और उनके कुछ साथियों की तरफ से मिलकर के भर्ती रद्द कराने को लेकर के बड़े स्तर पर प्रयास किए गए हैं, जहां पर आप सभी को बता दें मंत्री राकेश कुमार सचान सर से मिलकर के जो है अपनी बातें उनके समक्ष रखी गई हैं और सचान सर की तरफ से माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी को anganwadi कार्यकर्त्री एवं सहायिकाओं की मांगों को लेकर के जो चीजें जो है आगे बढ़ाने के संबंध में मुख्यमंत्री जी को पत्र लिखा गया है, जिसे आप सभी लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं, ये राकेश सचान जी मंत्री, इनका विभाग भी दिया हुआ है और ये आप सभी लोग देख सकते हैं एक बारह दो हजार चौबीस की डेट में ये पत्र लिखा गया है। और किसे लिखा गया है तो माननीय मंत्री महिला कल्याण बाल विकास एवं पुष्टाहार उत्तर प्रदेश सरकार को ये लिखा गया है। और कहा गया है कि कृपया श्रीमती आसमीन खातून उत्तर प्रदेश प्रवक्ता anganwadi कर्मचारी एवं सहायिका एसोसिएशन उत्तर प्रदेश ग्यारह अशोक मार्ग हजरतगंज लखनऊ के संलग्न प्रार्थना पत्र का अवलोकन करने का कष्ट करें, जिसमें इनके द्वारा अवगत कराया गया है कि आंगनबाड़ी केंद्रों पर ECCE educator भर्ती रद्द करने एवं लंबित मांगों को पूर्ण करने का अनुरोध किया गया है। एवं श्रीमती यास्मीन खातून के संलग्न प्रार्थना पत्र पर सहानुभूति पूर्वक विचार करते हुए यथोचित कार्रवाई करने का कष्ट करें। ये देख लीजिए राकेश सचान जी की तरफ से जो महिला कल्याण एवं बाल विकास विभाग की मंत्री हैं उनको ये पत्र लिखा गया है और ECCE educator भर्ती रद्द करने के साथ साथ आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं एवं सहायिकाओं की जो अन्य मांगे हैं उन पर सहानुभूतिपूर्वक विचार करने के लिए जो है कहा गया है। तो ये अपडेट है और इसके आगे आप सभी लोग यहाँ पर देख सकते हैं और यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं कि खुद यहाँ पर आंगनबाड़ी कर्मचारियों सहायिका एसोसिएशन की तरफ से जो है माननीय प्रतिभा शुक्ला जी को जो है राज्य मंत्री उत्तर प्रदेश शासन महिला कल्याण बाल विकास एवं पुष्टाहार विभाग लखनऊ को एक पत्र लिखा गया है और उनसे मुलाकात कर इस पत्र को उन्हें सौंपा गया है, जहां पर देख सकते हैं एक बारह दो हजार चौबीस यहाँ पर डेट है और यहाँ पर भी आंगनबाड़ी केंद्रों पर ECCE educator भर्ती रद्द करने एवं लंबित मांगों को पूरा करने के संबंध में यह पत्र जो है दिया गया है प्रतिभा शुक्ला जी को, जो महिला कल्याण बाल विकास एवं पुष्टाहार विभाग लखनऊ की जो मंत्री हैं। यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं इस पत्र के आगे जो सारांश दिया गया है, आंगनबाड़ी केंद्रों पर ECCE educator भर्ती रद्द करने एवं लंबित मांगों को पूरा करने के संबंध में सादर अवगत कराना है कि शिक्षा विभाग द्वारा शासनादेश संख्या यहाँ पर मेंशन किया गया है और दिनांक 26 जुलाई 2024 द्वारा जारी आदेश में प्राथमिक विद्यालय में कोलोकेटेड आंगनबाड़ी केंद्रों पर पंजीकृत तीन से छह वर्ष आयु के बच्चों को ईसीसी ई शिक्षा देने हेतु ECCE एजुकेटरों की भर्ती किए जाने की प्रक्रिया प्रारंभ की गई है। एजुकेटरों का मानदेय दस हजार तीन सौ तेरह रुपये प्रतिमाह निर्धारित किया गया है, जिसमें पीएफ व ईएसआई की सुविधा भी दी गई है। आंगनबाड़ी केंद्रों पर प्री स्कूल शिक्षा आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं द्वारा दी जाती है। शिक्षा तथा ECCE शिक्षा का प्रशिक्षण आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को भी दिया गया है। उक्त शिक्षा प्रदान करने हेतु एजुकेटरों को जहां दस हजार तीन सौ तेरह रुपये प्रतिमाह मानदेय देने एवं अन्य सुविधाएं देने का प्रावधान किया गया है, वहीं आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को मात्र छह हजार पर मंथ में देश व प्रदेश की सरकार द्वारा जो है मानदेय दिया जा रहा है, जबकि कार्यकर्ताओं द्वारा उक्त शिक्षण कार्य के अतिरिक्त अन्य कई विभागीय सेवाओं के साथ गैर विभागों द्वारा सौंपे गए कार्य भी जो है वो किए जाते हैं। ऐसी स्थिति में कम मानदेय दिया जाना कार्यकर्ताओं के साथ अन्याय एवं धोखा तथा मिशन शक्ति का अपमान है। महोदय, आपकी सरकार द्वारा लोक कल्याणकारी एवं जनहित में कार्य किया जा रहा है। आपकी छवि गरीबों का उत्थान करने वाली सरकार की मुखिया के रूप में प्रतिष्ठित हो रही। ऐसे हमारे हम उत्तर प्रदेश की आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं एवं सहायिकाओं बहनों की आर्थिक स्थिति एवं मानदेय विसंगति की ओर ध्यान आकृष्ट कराते हुए आपके समक्ष निम्न मांगे का ज्ञापन पूर्ण कराने हेतु प्रेषित किया जा रहा है।
यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं कि आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों एवं सहायिकाओं की जो मांगे हैं उनमें आप सभी लोग सबसे पहले देख सकते हैं एजुकेटर भर्ती को तत्काल प्रभाव से रद्द किया जाए, क्योंकि एजुकेटरों का कार्य आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों द्वारा स्वयं पूर्व से ही किया जा रहा है, इसलिए आंगनबाड़ी केंद्रों पर एजुकेटरों की भर्ती की आवश्यकता नहीं है। दूसरा पॉइंट कहा गया है आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों एवं सहायिकाओं को शासकीय कर्मचारी का दर्जा दिया जाए जब तक संभव नहीं है। एजुकेटर के मानदेय से अधिक कार्यकर्तियों को अट्ठारह हजार एवं सहायिकाओं को नौ हजार रुपये प्रतिमाह मानदेय देने के साथ पीएफ एवं ईएसआई की सुविधा भी प्रदान की जाए। तो यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं ये लगातार प्रयास किया जा रहा है ECCE educator भर्ती को रद्द कराने को लेकर के। अब इन पदों पर आवेदन करने की तैयारी करने वाले अभ्यर्थियों के मन में यह सवाल उठता है, क्या सर ECCE educator भर्ती रद्द हो जाएगी? तो दोस्तों यहाँ पर आप सभी साथियों को अवगत करा दें कि इस तरीके की मांगे आप सभी लोग जानते हैं जब से जो है भर्ती का विज्ञापन जारी हुआ है तब से लगातार की जा रही है और अभी तक कोई भी कार्रवाई नहीं की गई है इन लोगों की मांगों पर, और आगे भी इन लोगों के वेतन सम, बढ़ाने संबंधी जो है उस मुद्दों पर विचार चल रहा है सरकार की तरफ से और इनकी सैलरी बढ़ाई जा सकती है, लेकिन ECCE educator भर्ती रद्द करने की जो इनकी मांग है वो पूरी नहीं होने वाली है, क्योंकि ये बेसिक शिक्षा विभाग की तरफ से न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 के अनुपालन में निकाली गई भर्ती है और ये रद्द नहीं होगी। इन पदों पर भर्ती का विज्ञापन जारी हुआ है, इन पदों पर भर्ती के लिए आवेदन भी लिए जाएंगे और भर्ती प्रक्रिया भी पूरी होगी और ECCE educator भर्ती रद्द नहीं होगी, ये बिल्कुल मानकर आप सभी लोग चलें कंफर्म। आवेदन फॉर्म कब से भरे जाएंगे ये सबसे बड़ा प्रश्न है, और किस जिले में कब से शुरू होगी आवेदन की प्रक्रिया। तो दोस्तों आप सभी को बता दें जो दस हजार छह सौ चौरासी पदों पर ECCE educator की भर्ती निकली उसमें सभी पचहत्तर जिलों को शामिल किया गया है। पचहत्तर जिलों के पीएम श्री स्कूल और को लोकेटेड आंगनबाड़ी केंद्रों का चयन इसमें किया गया है और सभी जिलों में भर्ती प्रक्रिया जो है वो पूरी की जाएगी और ECCE एजुकेटरों की नियुक्ति उत्तर प्रदेश के सभी पचहत्तर जिलों में होने वाली है। लेकिन अभी तक किसी भी जिले में आवेदन की प्रक्रिया शुरू नहीं हुई है और इसको लेकर के कई सारे कारण हैं जिसका डिस्कशन हमने पिछली वीडियो में किया था। यहाँ पर चीजें आप सभी को बता दें कि जिन जिलों में सेवा प्रदाता एजेंसी के चयन की प्रक्रिया को लेकर के जेम पोर्टल के माध्यम से बिड की प्रक्रिया कंप्लीट कर ली गई है, लेकिन फाइनल रूप से अभी ये नहीं डिसाइड किया गया है कि बिड में किस जो है कंपनी का चयन किया गया है और उसके लिए अब आप सभी को कुछ थोड़ा और इंतजार करना पड़ेगा, क्योंकि जेम पोर्टल की साइट पाँच दिसंबर तक के लिए जो है कुछ उस पर कार्य चल रहा है और वहां पर चीजें शो नहीं हो रही हैं। तो ऐसे में सेवा प्रदाता एजेंसी के चयन को लेकर के अभी आप सभी लोगों को कुछ और इंतजार करना पड़ेगा, क्योंकि जेम पोर्टल के माध्यम से ही सारी चीजें होनी है और जेम पोर्टल की साइट जो है वो पांच दिसंबर तक कार्य नहीं कर रही है, ये नोटिफिकेशन आ चुका है और इसके लिए अभी इन सेवा प्रदाता एजेंसियों के चयन को लेकर के ही इंतजार करना होगा। लेकिन उम्मीद है कि दिसंबर माह में ECCE educator भर्ती और स्पेशल प्रोफेशनल एजुकेटर भर्ती में आवेदन की प्रक्रिया मोस्ट ऑफ द डिस्ट्रिक्ट में शुरू हो जाएगी और ऐसी तैयारी जो है वो विभाग की तरफ से की जा रही है। और यहाँ पर देख सकते हैं जिलेवार स्टेटस अपडेट आ चुका है ECCE educator भर्ती और स्पेशल प्रोफेशनल educator भर्ती में आवेदन प्रक्रिया को लेकर के। यहाँ पर दोस्तों आप सभी लोगों के सामने एक पूरी लिस्ट है उत्तर प्रदेश के सभी 75 जिलों की, जहाँ पर ECCE educator भर्ती और स्पेशल प्रोफेशनल एजुकेटरों की नियुक्ति की जानी है और आवेदन फॉर्म की प्रक्रिया को लेकर के स्टेटस यहाँ पर जारी कर दिया गया है। तो यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं अभी सभी जिलों में अपडेट सून दिखा रहा है। इस तरीके से जब आप पूरी लिस्ट को विजिट करेंगे तो सभी पचहत्तर जिलों में ये आपको अपडेट सून दिखाएगा। इसका तात्पर्य दोस्तों यह है कि जैसे ही आवेदन की प्रक्रिया शुरू होगी यहाँ पर आप सभी के लिए आ जाएगा ऑफिशियल लिंक और उस पर क्लिक करके आप आवेदन फॉर्म जो है वो भर पाएंगे। फिलहाल आप सभी लोग जानते हैं ECCE educator भर्ती और स्पेशल प्रोफेशनल educator भर्ती आउटसोर्सिंग सुविधा के माध्यम से होगी और आउटसोर्सिंग सुविधा जॉब्स पे आवेदन आप सभी लोग जो है वो सेवा प्रदाता एजेंसी के चयन के द्वारा जो सेवायोजन पोर्टल पर लिंक एक्टिवेट किया जाएगा उसी पे हो पाएगा। लेकिन यहाँ जो ये लिस्ट आप सभी के सामने है, ये यहाँ पर भी चीजें आप सभी के सामने शो होने लगेगा लिंक, और यहाँ से लिंक पर क्लिक करके डायरेक्ट आप जो है सेवायोजन पोर्टल पर पहुंच जाएंगे आवेदन प्रक्रिया का फॉर्म भरने के लिए। तो ये सभी 75 जिलों की लिस्ट है जहां पर सभी जगह अभी आप सभी लोग देख सकते हैं अपडेट सून अपडेट सून ही शो हो रहा है। जैसे ही आवेदन की प्रक्रिया किसी भी जिले में शुरू होगी आपको उसके बारे में जानकारी दी जाएगी। फिलहाल परेशान ना हो, भर्ती पूरी तरीके से होगी और दिसंबर माह में आवेदन की प्रक्रिया शुरू होने की पूरे चांसेस हैं। ऐसी जानकारियां विभाग की तरफ से निकलकर सामने आती हैं। बाकी विभागीय अधिकारियों के द्वारा जो अपडेट मिलता है उसी को हम चैनल के माध्यम से डिस्कस करते हैं। दोस्तों हम विभागीय अधिकारी नहीं है, अगर हम सचिव होते, निदेशक होते या महानिदेशक होते तो कब की भर्ती प्रक्रिया शुरू करा चुके होते। लेकिन अभी आप सभी को बता दें ऑफिशियल विज्ञप्ति का इंतजार कीजिए और जैसे ऑफिशियल विज्ञप्ति आती है आवेदन प्रक्रिया शुरू करने को लेकर के तुरंत आप सभी को चैनल के माध्यम से सूचित किया जाएगा। इस महत्वपूर्ण अपडेट के बाद मूव करते हैं आंगनबाड़ी भर्ती में merit list को लेकर के इंतजार कर रही बहनों के लिए बड़ी अपडेट के बारे में। तो दोस्तों आप सभी को बता दें उत्तर प्रदेश में आंगनबाड़ी के तेईस हजार सात सौ अधिक पदों पर भर्ती का जो प्रक्रिया है वो अंडर प्रोसेस है। चौवालीस जिलों में आप सभी लोग जानते हैं आवेदन की प्रक्रिया लोकसभा चुनाव से पहले पूरी की जा चुकी है और शेष जो इकतीस जिले बचे थे उन जिलों में आवेदन की प्रक्रिया ऑलमोस्ट पूरी हो चुकी है। कुछ जिले हैं जहां पर अभी आवेदन की प्रक्रिया पूरी होनी बाकी है। लगभग आठ से नौ डिस्ट्रिक्ट अभी बचे हुए हैं जहां पर आवेदन की प्रक्रिया पूरी होनी है। दोस्तों जैसे ही इन सभी जिलों में आवेदन की प्रक्रिया पूरी हो जाएगी और फाइनली merit list जो है वो जारी कर दी जाएगी। और अभी आप सभी को बता दें बहुत सारे लोगों की तरफ से बताया जा रहा है कि merit list जारी कर दी गई है। तो अभी दोस्तों किसी भी जिले की merit list नहीं जारी की गई है। merit list जैसे ही ऑफिशियल निकलकर सामने आएगी और ऑफिशियल साइट पर जारी की जाएगी, आपको चैनल के माध्यम से सूचित किया जाएगा। और यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं कि जो merit list जारी होगी उसे आप कैसे चेकआउट कर पाएंगे, उससे जुड़ी हुई अपडेट। यहाँ पर दोस्तों आप सभी लोग देख सकते हैं यूपी आंगनबाड़ी भर्ती merit list 2024 कैसे चेक करें। और यहाँ पर देख सकते हैं UP anganwadi merit list check करने के लिए उम्मीदवार भर्ती विभाग की आधिकारिक वेबसाइट, अनऑफिशियल साइट पे नहीं जाना है, आधिकारिक वेबसाइट जो है यूपी आंगनवाड़ी भर्ती डॉट इन पर जाना है, यानी इसी लिंक से आप लोगों ने आवेदन किया था और उसी लिंक से आपको मेरिट लिस्ट भी विजिट करनी है। इसके साथ साथ यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं, आगे विभाग की वेबसाइट से आप आंगनबाड़ी भर्ती की मेरिट लिस्ट लिंक को ओपन करेंगे। यहाँ अब आप अपने जिले के अनुसार आंगनबाड़ी भर्ती मेरिट लिस्ट लिंक को खोजें और क्लिक करेंगे, यानी सभी जिलों के लिंक जो आ जाएगी और उसमें जिस जिले की लिंक आप एक्टिवेट ओपन करेंगे उसी जिले की मेरिट लिस्ट आपके सामने आ जाएगी। और क्या अब आप इस मेरिट लिस्ट के पीडीएफ में अपना नाम जांच करें, अगर आपका नाम उस मेरिट लिस्ट में होगा तो आप जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए तैयार हैं। जिन उम्मीदवारों का नाम इस मेरिट लिस्ट में होगा वह सभी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए तैयार रहें। और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन को लेकर के आप सभी को बहुत सावधानी और सतर्कता बरतने की जरूरत है। क्या है इससे जुड़ी अपडेट, उस पर भी बात करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो आप सभी के प्रश्न है कि किस जिले की मेरिट लिस्ट जारी, तो अभी तक ऑफिशियल रूप से किसी भी जिले की मेरिट लिस्ट नहीं जारी है। लेकिन यहाँ पर आप सभी को बता दें, आंगनबाड़ी भर्ती में जो है नौकरी दिलाने के नाम पर एक बड़ा फर्जीवाड़ा जो है वो चल रहा है और आवेदन करने वाली बहनों को फोन या एसएमएस के माध्यम से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जा रहा है, किसी को जिला मुख्यालय पर, किसी को ब्लॉक मुख्यालय पर, और कहा जा रहा है कि आप इतने रुपए दीजिए आपका चयन सुनिश्चित किया जाएगा। तो सभी बहनों से निवेदन है कि आप सभी लोग डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की प्रक्रिया में तभी पार्टिसिपेट कर सकती हैं जब विभाग की तरफ से आपके जिले की ऑफिशियल मेरिट लिस्ट जारी कर दी जाएगी और उस मेरिट लिस्ट में अगर आपका नाम होगा तभी आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में पार्टिसिपेट कर पाएंगी, अन्यथा आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की प्रक्रिया में पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगी। तो अभी जब मेरिट लिस्ट किसी जिले के नहीं आई है तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की प्रक्रिया भी अभी किसी भी जिले में नहीं शुरू हुई है। लेकिन कुछ बहनें लगातार कमेंट कर रही हैं कि सर हमने जो है ब्लॉक मुख्यालय पर जाकर के या जिला मुख्यालय पर जा पर जाकर के सीडीपीओ से डॉक्यूमेंट सौंप दिए हैं और वेरिफिकेशन करा लिया है। तो आप सभी बहनों को आगाह करना चाहेंगे क्योंकि डॉक्यूमेंट्स आप सभी के जीवन की अभी तक की बहुत ही महत्वपूर्ण कमाई है और अब आप अगर गलत हाथों में डॉक्यूमेंट सौंप देंगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के नाम पर, तो जब वास्तविक डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा तो आपको पछताना पड़ेगा और आपकी नौकरी आपसे दूर जा सकती है। तो जो भी बहनें कॉल और एसएमएस के थ्रू जानकारी प्राप्त करती हैं और पहुंच जाती हैं सीधे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने, तो वहां आप सभी को बता दें अगर आपसे कोई भी पैसा मांग रहा है तो किसी को एक पैसा नहीं देना है। दूसरी बात यह है कि आप सभी को अपनी डॉक्यूमेंट्स, जो भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स जिनके बिहाफ पर आपने आवेदन किया है, वो सारे डॉक्यूमेंट्स के ओरिजिनल सेट अलग रखना है और एक दो फोटो स्टेट सेट तैयार करने हैं। जो भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के नाम पर आपसे डॉक्यूमेंट्स मांग रहा है, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स किसी को नहीं देना है, केवल और केवल आपको जो फोटो स्टेट है वही डॉक्यूमेंट्स दे रहे हैं। अगर वो फर्जीवाड़ा कर रहा है, चाहे ब्लॉक मुख्यालय पर हो, चाहे तहसील मुख्यालय पर हो या जिला मुख्यालय पर, जहां भी आपको कॉल करके या एसएमएस के द्वारा बुलाया जाता है वहां पर जाएं, लेकिन ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स किसी को ना दें, अन्यथा आपको पछतावे के सिवा और कुछ नहीं हासिल होगा, नौकरी भी नहीं मिलेगी और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स भी जा सकते हैं। तो केवल और केवल अगर किसी को आप दे रही हैं तो फोटो स्टेट यानी फोटो कॉपी वाला जो सेट है वो दीजिए और किसी को पैसा नहीं देना है, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। बाकी चीज़ें जैसे ही विभाग की तरफ से ऑफिशियल merit list किसी भी जिले की जारी होगी, चैनल के माध्यम से तुरंत आपको सूचित किया जाएगा। तो इस महत्वपूर्ण वीडियो को अंत तक देखने वाले सभी भाई बहनों को तहे दिल से शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए सभी साथियों को जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।